इसका फल बताओ तो सुनो एक अमीर आदमी का भालक सेट तो बड़े धर्मात्मा थे नाम था उनका टिनलू गुरू उनका भालक बड़ा धर्मात्मा लेकिन ऐसा उचट्टा लगा कि छोटा भाला भालक एकदम उल्टा बाब बेटा दोनो धर्मात्मा पर छोटा भालक एकदम अधर्मी कभी भगवान का नाम नी रिलता सत्संग के जाओ हैंने हम नहीं जाएंगे कौन सत्संग में जाएंगे भगवान कौन समय बरबाद करें तीन घंटा बरबाद करना कोई भक्ती नहीं कोई पूजा पाट नहीं तो सेड़ जी बड़े परेजान एक दिन अपने गुर्देों से कहा गुरू जी हमारा बालक बड़ा खतन ना के भगवान का भजन नहीं करता जापताप नहीं करता बड़े परेजान है कोई उपाय बताओ तो संद्जी ने कहा कि एक काम करना तो एक बाल ले आओ बांकि हम बुलाते रहेंगे एक बार मैं काम हो जाएगा ठीक है जबर जस्ती हाथ पाओं बांद करके ले आए महराज बड़ी मुश्किल से आया है दोबारा तो आने बाला नहीं लट्ठ और मारेगा जो करना हो एक अई बार मैं मंत्र अंत्र भूंको तो महत्मा जी ने कहा बेटा बोलो सीता राम वो बोला क्यों बोले महत्मा बोले नाम बोलने से क्या होगा बोले बोलने से क्या होगा महत्मा बोले बोलो तो पर बताएंगे क्या होगा कुछ होगा पक्का पक्का अब ले लो सीता राम बोल दिया अब बताओ क्या हुआ मात्मा बोले अभी कुछ नहीं पता लगेगा जब तुम मर जाओगे तब पता लगेगा बालक भी बुला अच्छे पागल है मरने के बाद कौम देखने आया और भाग गया देव यो्ग का अब इसरां कालाम्तर में मुबालक मर गया 6 बटर रहें हम आपको श्राण से सुनदे जो कहते भग्वार सीता राम कहने से क्या होता एक पारちゃूं अपनी जिंदगी में केवल सीता राम कहाओ मर गया तो संत करपा तो संत करपा होती कहते हैं गुरू करपा तो गुरू करपा होती तो जमरा उसे की बिबेग जागरती तो थी यमराज धर्मराज के सामने खड़ा हुआ तो धर्मराज से बुला हमारा बही खाता निकालो तो बही खाता निकाला तो दूतों ने बताया किसने जिंदगी में पाप ही पाप किये सिर्फ एक बार सीता राम कहा एक बार तो धर्मराज ने कहा बताओ क्या चाहते हो तो बालक ने उस सेट के बालक ने हाँच जोड़ कर कहा कि हमने जिंदिगी पर पाप किये तो नरक तो मिल नहीं है लेकिन सीता राम का जो फल मिलता हो हमने एक बार तो कहा है वो फल दे दिया जाए दर्मराज ने अपनी सबी भी घाता निकाले के उपर नीचे तक पड़े अब उस में तो सीता राम का कहीं फल लिखाई नहीं थे Dotala आआँ पढ़ोगे पहले उसीता राम काफल बताओ बताओ के एक बार सीता राम कहा उसका प१ल या वे तो लग रहा होगा हर्याणा का अदमी हाँ पक्का ऐसे खतना खटीले लोग हर्याना मही पाए जाते हैं और हर्याना के लोगों उसे पूछो तुम मही लड़ते क्यों इतने खतना क्यों बोले महाराज क्या बताएं हमाई साथ तो भगवान ने भी धोका किया एक हमारे बड़े इसने ही मित्रोसिस है सुधीर जी य हर्याना ही तो उनसे पूछो कि वही तुम लोग लड़ते क्यों बोले हमाई साथ भगवान ने भी धोका किया भगवान ने क्या धोका किया बोले वा रास रचाया ब्रंदावन के विद्ध्याध्यन कर्वें मत्य प्रदेश उज्जेन पहुंचे लाजा बने द्वार का के लड़ाई को टे में आओ सो कुरू छेत्र हर्याना में आ गए है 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 हमने का बात भी ठीक है तुमारी तुमारी बात भी अब उसको नकारा दोड़ी जा तो वह व्यक्ति खड़ा था धर्मराज के सामने हमने जिंदिगी बर पाप किया एक बार सीता राम का उसका फल नेकालो जो कछो नेकालो तो रहा है धर्माराजी बोले भई इसका फल तो हमें भी बता नहीं तुमारा लड़का बोला जहां लेचलो जिसके पास पता हो लेचलो ब्रमा जी लोग रहे इसे पास अब लड़का है पाव की फैठ आरे दूत लेंग जा एक नई आपहता बोल है उसका फल पहले दो अब हिसाब के दाम में जोनी नजर आ रहा हो कि फल का दे देंगे अब एक बार का फल क्या होता ब्रमा जी इसका तो हमें भी नहीं है पता है तो कहा किसको पता होगा बोले संकर जी जिद दिन ना रात जाप करत रात उनलो चलो ब्रमा जी इंट्रेस्ट जी बोले क्या से ब्रमा चार चार मोलें कहां घूम रहे हैं म्रमा जी इस बालक आप जीव आत्मा इसने जिंदिगी पर पाप कि एक बार सीताराम बोला है अब इसका दाबा है कि हमें जो सीताराम हमने एक बार रुड़ा उसका फल दो पहले क्या फ़ल है वो निकाल के बताओ पापका तो नरक भोगने को तयार है संकर जी बुले भई इस नाम का फ़ल तो जिनका नाम है वो ही बता सकते लड़का बुला सुनो यहां से बापस मत ले जाना जहां जा मिलना हो वहां ले चाओ उत्तर तो चाहिए हमाँ फिर क्या साप देउता भग्मान स्री हरी के पास पहुंचे जरकार हां बड़ी आफ़त हो गई क्या यह बालक हैस ने जिन्दिगी में सिर्फ एक बार सीता राम कहा और जिन्दिगी पर पाप करता रहा लेकिन एक बार तो सीता राम बोला है अब यह फल मांग रहा है कि फल बताओ राम जी बोले फल की हिसाब किताब तो कभी नहीं बन पाया लेकिन इसको बता दो कि इसका फल यही है कि तू एक बार सीता राम जब किया है तो तीनों लोकों में पालकी में घूमता हुआ हमारे पिगड़ जाएगा अब आज समझ में आया कि साइद जिंदगी भर सीता राम हिदय से कहा होता तो स्वयम राम जी हमें अपने लिवाने जाते है राम राम सबुक